Good morning everyone, welcome to civil services study. UPPCS की टेस्ट सीरीज चला दी गई है 2021 के लिए। फोर टेस्ट कंप्लीट हो गए हैं ऑलरेडी। यह है इसका टेस्ट नंबर फाइव, प्लेलिस्ट बना दी गई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर पाँच तक पहुँच सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हो गई है ट्वेंटी एट अक्टूबर टू थाउजेंड ट्वेंटी जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। स्टैटिक और करंट अफेयर्स दोनों को लेकर चलेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन है मुग़ल साम्राज्य से। देखिए, सबसे पहले बाबर, फिर हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। तो औरंगजेब के बाद, औरंगजेब के बाद मुग़ल उत्तराधिकारियों के सामने जो आर्थिक और राजनीतिक संकट उत्पन्न हुए उसके कारण क्या थे इनमें से? पहला स्टेटमेंट है, औरंगजेब ने दक्कन में लंबी लड़ाई लड़ते हुए मुग़ल साम्राज्य के सैनिक और वित्तीय संसाधन बड़ी मात्रा में खर्च कर दिए थे। प्रशासनिक कार्यकुशलता की कमी थी, जिसके कारण मनसबदारों के शक्तिशाली वर्गों को वश में करना केंद्रीय सत्ता के लिए कठिन हो गया। विभिन्न क्षेत्रों में किसान और जमींदारों के विद्रोह भी हो रहे थे। बिल्कुल ये सारे के सारे तीनों के तीनों कारण थे। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर वन टू थ्री, जो मुग़ल उत्तराधिकारियों के सामने आर्थिक और राजनीतिक संकट उत्पन्न करने वाले थे। तो औरंगजेब के उत्तराधिकारियों के शासनकाल में प्रशासन की कार्यकुशलता समाप्त होने लगी। सूबेदारों के रूप में नियुक्त अभिजात अक्सर राजस्व एवं सैन्य प्रशासन दोनों कार्यकालों पर नियंत्रण रखते थे। इससे मुग़ल साम्राज्य के विशाल क्षेत्रों पर विस्तृत उन्हें जो है विस्तृत आर्थिक एवं राजनीतिक सैन्य शक्ति मिल गई। जैसे जैसे सूबेदारों ने प्रांतों पर अपना कब्जा किया, राजधानी में पहुंचने वाले राजस्व की मात्रा में कमी आती गई। उत्तरी तथा पश्चिमी भारत के अनेक हिस्सों में जमींदारों और किसानों के विद्रोह और कृषक आंदोलन ने इस समस्याओं को और भी गंभीर बना दिया। पतन की ओर चला होता हुआ चला गया मुगल साम्राज्य। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। सत्रह सौ उनतालीस में ईरान के शासक नादिर शाह ने भारत के किस जगह पर आक्रमण करके उसको लूटा था? तो मोहम्मद शाह रंगीला शासन कर रहा था दिल्ली पर। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। तो औरंगजेब के बाद मुगल साम्राज्य में पैदा हुए आर्थिक एवं राजनीतिक संकट के बीच ईरान के शासक नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण कर संपूर्ण नगर को लूटा। जब नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण किया उस समय शासन व्यवस्था मोहम्मद शाह रंगीला के हाथों में थी। मोहम्मद शाह रंगीला जो कि रंगीला व्यक्तित्व का व्यक्ति था, और उससे लूट कर ले गया नादिर शाह तख्ते ताउस यानी मयूर सिंहासन, कोहिनूर हीरा और अच्छी नस्ल के घोड़े। ठीक है, बैटल ऑफ करनाल सत्रह सौ उनतालीस में हुआ था। इम्पोर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। एक प्रश्न पूछा थंबनेल में, उसका आंसर मिल गया होगा आपको।
नादिर शाह के आक्रमण के बाद किस अफगान शासक ने उत्तरी भारत पर पाँच बार आक्रमण किया? कौन सा अफगान शासक था जिसने उत्तरी भारत पर पाँच बार आक्रमण किया? मोहम्मद बिन तुगलक नहीं है इसका answer, Ahmad Shah Abdali, option number A. तो नादिर शाह के आक्रमण के बाद अफगानी शासक अहमद शाह अब्दाली ने आक्रमणों की जड़ी लगा दी। उसने 1748 से इकसठ के बीच भारत पर पाँच बार आक्रमण किया, उत्तरी भारत पर, और लूटपाट मचा दी। मुगल साम्राज्य के विघटन के पश्चात बने तीन प्रमुख राज्यों तथा उनके संस्थापक के संदर्भ में कौन सा सुमेलित है? हैदराबाद निजाम उल मुल्क आसफ जहाँ, बंगाल मुर्शिद कुली खां, अवध बुरहान उल मुल्क शहादत खां। मुगल साम्राज्य का विघटन हो चुका है और इसके पश्चात प्रमुख राज्य बने हैं और उनके राज्यों के संस्थापक भी होंगे। तो अवध का बुरहान उल मुल्क सादत खां करेक्ट है, बंगाल का मुर्शिद कुली खां करेक्ट है, हैदराबाद का निजाम उल मुल्क निजाम उल मुल्क आसफ जहाँ, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तो निजाम उल मुल्क आसफ जहाँ ने हैदराबाद की स्थापना की। यह मुगल बादशाह फर्रुख सियार के दरबार का अत्यंत शक्तिशाली सदस्य था। मुर्शिद कुली खां के नेतृत्व में बंगाल धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया। मुर्शिद कुली खां नायब थे, यानी प्रांत के सूबेदार के प्रतिनियुक्ति। बाद में इसने भी राज्य के राजस्व प्रशासन पर अपना नियंत्रण जो है जमा लिया। बुरहान उल मुल्क सादत खां ने अवध राज्य की स्थापना की। सादत खां को 1722 में अवध का सूबेदार नियुक्त किया गया। क्वेश्चन नंबर फाइव है, मुगल साम्राज्य के विघटन के बाद जिन तीन राजाओं, जिन तीन राज्यों अवध राज्य, बंगाल और हैदराबाद का उदय हुआ, उन्होंने कर वसूलने की कौन सी व्यवस्था अपनाई थी? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नहीं है इसका उत्तर, महलवारी भी नहीं है, रेतवाड़ी भी नहीं है, इजारेदारी, ऑप्शन नंबर बी। तो अवध, बंगाल और हैदराबाद पुराने मुगल अभिजातों द्वारा स्थापित किए गए थे, लेकिन ये राज्य कुछ प्रशासनिक व्यवस्थाओं के प्रति संदेहास्पद थे। ये जागीर व्यवस्था को अत्यंत संदेह की दृष्टि से देखते थे, इसलिए इन तीनों राज्यों ने राजस्व वसूल करने के लिए जमींदारी व्यवस्था के बजाय इजारेदारी, इजारेदारी मतलब एक राजस्व कृषक के साथ ठेके कर लिए, और इजारेदारी की प्रथा जो मुगल द्वारा पूर्णतः नापसंद की गई थी, 18वीं शताब्दी में समस्त भारत में फैल गई। स्टेटमेंट बनाकर पूछ सकता है कि ज़्यादा इजारेदारी व्यवस्था जो है केवल बंगाल तक सीमित थी या अवध तक सीमित थी या हैदराबाद तक सीमित थी। तो 18वीं शताब्दी में पूरे भारत पर फैल गई थी, समस्त भारत में फैल गई थी, किसी एक क्षेत्र विशेष में सीमित नहीं थी। 18वीं सदी में नेता, सिख नेता, नेता का नाम है बंदा बहादुर ने किस क्षेत्र में अपना प्रशासन की स्थापना की थी?
किस क्षेत्र में अपने प्रशासन की स्थापना की थी? सिंधु नदी के पश्चिमी क्षेत्र में, सतलज यमुना के बीच के क्षेत्र में, नर्मदा और तापी प्रायद्वीप क्षेत्र में। नर्मदा और तापी प्रायद्वीप तो है नहीं, गंगा नदी का पूर्वी क्षेत्र भी नहीं है। इन दोनों में से एक आंसर है। क्या है इसका answer? Option number B, Sutlej Yamuna. तो देखिए 1708 में गुरु गोबिंद सिंह की मृत्यु के पश्चात बंदा बहादुर के नेतृत्व में खालसा ने मुगल सत्ता के खिलाफ विद्रोह किया। उन्होंने गुरु नानक और गुरु गोबिंद सिंह के नामों वाले सिक्के गढ़कर अपने शासन को सार्वभौम बताया और सतलज तथा यमुना नदी के बीच के क्षेत्र में अपने प्रशासन की स्थापना की। 1715 में बंदा बहादुर को बंदी बना लिया गया और 1716 में यानी अगले ही वर्ष उसको मार दिया गया। सिखों से संबंधित मिश्ल क्या था? किसानों का समूह नहीं था, ये था योद्धाओं का समूह, ऑप्शन नंबर ए। धर्म प्रचारकों का समूह भी नहीं है और सैनिक समूह भी नहीं है। तो मिश्ल सिख जो है योद्धाओं के समूह को कहते थे और अठारहवीं शती में कई योग्य नेताओं के नेतृत्व में सिखों ने अपने आप को पहले जत्थों में और फिर मिसलों में संगठित किया। इन जत्थों और मिसलों की संयुक्त सेनाएं दल खालसा कहलाती थीं और उन दिनों दल खालसा बैशाखी और दिवाली के पर्वों पर अमृतसर में मिलते थे। इन बैठकों में सामूहिक निर्णय लिए जाते थे जिन्हें गुरु का प्रस्ताव कहा जाता था, गुरुमत्ता। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सिखों ने राखी व्यवस्था स्थापित की थी। इस व्यवस्था के अंतर्गत किसानों से उनकी उपज का 20 प्रतिशत, बीस टका कर के रूप में लेकर बदले में उन्हें संरक्षण दिया जाता था। अब यहाँ छेड़छाड़ कर सकता है एग्जामिनर, 20 प्रतिशत या फिर कम है या ज़्यादा है या 25 प्रतिशत है। 20 टका ही है, करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो सिखों ने राखी व्यवस्था स्थापित की जिसके अंतर्गत एक तरह से रक्षा, किसानों से उनकी उपज का 20 टका लिया जाता था कर के रूप में और बदले में उन्हें संरक्षण प्रदान कर दिया किया जाता था। तो देखा जाए तो किसानों के लिए भी ठीक था, संरक्षण का संरक्षण 20 प्रतिशत दे के 80 प्रतिशत तो बच रहा है ना, पता चला सारे लूट के ले गए अंग्रेज। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। सिख शासन, सिख शासक महाराणा रणजीत सिंह ने 1799 में किस जगह को अपनी राजधानी बनाया था? किस जगह को अपनी राजधानी बनाया था सिख शासक महाराजा रणजीत सिंह ने? काबुल इसका उत्तर नहीं है और ना ही इसका उत्तर नानक मत्ता है। इसका उत्तर है लाहौर, ऑप्शन नंबर डी।
तो अठारहवीं शताब्दी के अंतिम भाग में सिख इलाके सिंधु से यमुना तक फैल हुए, फैले हुए थे। यद्यपि ये विभिन्न शासकों में बटे हुए थे, इनमें से एक शासक महाराजा रणजीत सिंह ने विभिन्न सिख समूहों में फिर से एकता कायम करके 1799 में लाहौर को अपनी राजधानी बनाया। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। मराठों के संदर्भ में नीचे कुछ कथन दिए गए हैं, बताना कि इनमें कौन सा सत्य है। पहला स्टेटमेंट है, शिवाजी ने एक स्थायी राज्य की स्थापना शक्तिशाली योद्धा परिवारों की सहायता से की थी। मराठों ने 1720 के दशक तक मालवा और गुजरात को मुगलों से छीन लिया था। छीन लिया था क्या 1720 के दशक तक मालवा और गुजरात को मुगलों से मराठों ने? बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो उपरोक्त दोनों के दोनों सत्य हैं। मराठा राज्य एक शक्तिशाली क्षेत्र राज्य था जो मुगल शासन का लगातार विरोध करके उत्पन्न हुआ। शिवाजी ने शक्तिशाली योद्धा परिवारों की सहायता से एक स्थायी राज्य की स्थापना की। 1720 से इकसठ के बीच मराठा साम्राज्य का काफ़ी विस्तार हुआ। मराठों ने समय समय पर मुगल साम्राज्य की सत्ता को क्षति पहुंचाई और 1720 के दशक तक मालवा और गुजरात मुगलों से छीन लिए मराठों ने। 1730 के दशक तक मराठा नरेश को समस्त दक्कन प्रायद्वीप के अधिपति के रूप में मान्यता मिल गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2020 की सूची में शीर्ष स्थान पर कौन सी कंपनी है? विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2020 की सूची में शीर्ष स्थान पर कौन सी कंपनी है? Reliance electronics, option number C है इसका आंसर। करंट अफेयर्स स्टार्ट हो गई है। तो दक्षिण कोरिया स्थित सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स ने फोर्ब्स द्वारा प्रकाशित विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2020 की सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। अमेजन का दूसरा स्थान है, आईबीएम का तीसरा स्थान है, माइक्रोसॉफ्ट का चौथा और एलजी का पांचवा स्थान है। इस वैश्विक सूची में 45 देशों के 750 बहुराष्ट्रीय और बड़े निगम हैं। भारत से एचसीएल टेक्नोलॉजी जो है इस सूची में शीर्ष स्थान पर रही और इसे वैश्विक स्तर पर तीसरे स्थान पर रखा गया है। अगर देखा जाए तो बैंकिंग क्षेत्र में देखा जाए तो भारत में एचडीएफसी बैंक शीर्ष स्थान पर है, यह एक सौ छिहत्तरवें स्थान पर है। बिल्कुल हो सकती है, क्रेडिट कार्ड पे फिफ्टीन पर पंद्रह टका ले रही है सबसे ज़्यादा है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। हाल ही में भारत तिब्बत पुलिस सीमा आईटीबीपी ने 24 अक्टूबर को 59वां स्थापना दिवस मनाया अपना। अब आपको बताना है ये किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। आईटीबीपी हो गया, बीएसएफ हो गया, सीआरपीएफ हो गया, सीआईएसएफ हो गया। ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स केंद्रीय गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करते हैं। रक्षा मंत्रालय लगाकर इसको गलत मत कर देना।
असिस्टेंट कमांडेंट की परीक्षा में सीधा सीधा पूछता है ये। तो देखिए, भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी ने 24 अक्टूबर को अपना उनसठवां स्थापना दिवस मनाया। आईटीबीपी को एक सौ बासठ के चीनी आक्रमण के बाद तैयार किया गया था और इसकी मैदान में 60 बटालियन के साथ लगभग नब्बे हज़ार जवान हैं इसमें। आईटीबीपी केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के पाँच शाखाओं में से एक है। यह उत्तरी सीमा पर निगरानी रखती है और सीमा उल्लंघन को रोकता है। यह अवैध आव्रजन, सीमा पार से जो तस्करी वस्करी होती है उसको रोकता है और शांति बनाए रखने का कार्य करता है। इंपॉर्टेंट आईटीबीपी के महानिदेशक सुरजीत सिंह देसवाल। कौन है? सुरजीत सिंह देसवाल। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। दस दिसंबर 2019 को मानव विकास रिपोर्ट प्रकाशित की गई। रिपोर्ट के अनुसार एक सौ नवासी देशों की सूची में भारत कौन से स्थान पर है? मानव विकास रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट है। एक सौ उनतीसवें स्थान पर है भारत 2019 में। तो मानव विकास रिपोर्ट 2019 के अनुसार एक सौ नवासी देशों की सूची में भारत एक सौ उनतीसवें स्थान पर है। भारत की स्थिति में एक स्थान का सुधार हुआ है, यानी 2018 में ये थी तीसवें स्थान पर, एक सौ तीसवें स्थान पर। और 10 दिसंबर 2019 को रिपोर्ट प्रकाशित की थी। अगले यानी 2020 को प्रकाशित होगी, दो महीने अभी। अब देखिए इस सूची में, इस सूची, इस सूचकांक की अगर वरीयता में देखा जाए तो शीर्ष स्थान पर नॉर्वे है, दूसरा स्विट्जरलैंड और तीसरे पर है ऑस्ट्रेलिया। जो सबसे लीस्ट है, सबसे ख़राब पोजीशन है वो अफ्रीकी देश नाइजर की है और सबसे ख़राब जो पाँच है ना वो अफ्रीका के ही हैं। भारत के पड़ोसी देशों में श्रीलंका इकहत्तरवें स्थान पर है, जो भारत से अच्छी स्थिति में है। चीन पचासीवें स्थान पर है, भारत से अच्छी स्थिति में है। वहीं भूटान एक सौ चौंतीस, बांग्लादेश एक सौ पैंतीस, म्यांमार एक सौ पैंतालीस, नेपाल एक सौ सैंतालीस, पाकिस्तान एक सौ बावन और अफ़गानिस्तान एक सौ सत्तरवें पायदान के साथ सबके सब भारत से खराब स्थिति में है। बात करें संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की, यानी यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की, तो ये जो है संयुक्त राष्ट्र के वैश्विक विकास का एक नेटवर्क है। मुख्यालय इसका है न्यूयॉर्क में अवस्थित। और काम क्या करता है? ये गरीबी उन्मूलन, असमानता को कम करने हेतु लगभग सत्तर देशों में काम करता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। हाथियों की सर्वाधिक संख्या के अनुसार इन राज्यों को घटते हुए क्रम में रखिए, वर्तमान स्थिति बतानी है। यूपीएससी सिविल सेवा में पूछा गया था हाथी से रिलेटेड प्रश्न। देखिए सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन है हाथियों की वो इस समय है कर्नाटक स्टेट में। कर्नाटक के बाद है असम में, असम के बाद है केरल में। केरल और असम में कुछ सोलह अठारह का डिफरेंस है बस, ज़्यादा से ज़्यादा बीस है लगभग लमसम। और तीसरे स्थान पर है तमिलनाडु। और यूपीएससी में चार अक्टूबर को स्टेटमेंट बनाया था कि केरल में हाथियों की संख्या वर्तमान में सर्वाधिक है। तो गलत था वो स्टेटमेंट, लेकिन उस स्टेटमेंट से तीनों स्टेटमेंट नहीं कट रहे थे, एक स्टेटमेंट का और पता होता तभी वो उत्तर सही होता।
तो देखिए हाथियों की अगर पॉपुलेशन को देखा जाए तो कर्नाटका में सबसे ज़्यादा है छः हज़ार उनचास लगभग में, उसके बाद असम में है पाँच हज़ार सात सौ उन्नीस, फिर देखिए केरल में थोड़ी सी कम है, केरल असम एक जैसे ही हैं, सात सौ छः है, ठीक है, कुछ दस बारह का अंतर है बस। और चौथे स्थान पर है तमिलनाडु और पाँचवें पर है उड़ीसा और छठे पर है उत्तराखंड, ठीक है। शुरू के तीन तो याद रखने हैं, कर्नाटक, असम और केरल। अंतिम प्रश्न पर आ जाइए, संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री 2019 का आयोजन किन दो देशों के बीच संपन्न हुआ? तो उन्हीं दो देशों के बीच संपन्न हुआ होगा जिनके बीच होता होगा, क्योंकि हर साल होता है ना ये संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री। यह है भारत और थाईलैंड के बीच, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। मेघालय के उमरोई में हुआ यह। तो भारत और थाईलैंड के बीच मैत्री 2019 नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास 16 सितंबर से 29 सितंबर 2019 तक मेघालय के उमरोई में फॉरेन ट्रेनिंग नोड में आयोजित किया गया। अभ्यास की बात करें तो यह एक वार्षिक प्रशिक्षण कार्यक्रम है। इसे वर्ष 2006 से थाईलैंड और भारत के बीच बारी बारी, मतलब एक बार तुम्हारे देश में एक बार हमारे देश में आयोजित किया जा रहा है, किया जाता रहा है। यानी 2019 का तो मेघालय में हुआ, अब 20 का भारत में होगा। इस अभ्यास में क्या करते हैं? संयुक्त प्रशिक्षण करते हैं दोनों देश आपस में। दोनों देश द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे हथियारों एवं उपकरणों से परिचय होता है कि हमने ये बनाई, आपने क्या बनाया। सारे तो नहीं, लेकिन कुछ तो रिवील करते होंगे ना, ठीक है। सब कुछ तो कौन करता है, सब कुछ कर देंगे फिर युद्ध में क्या दिखाएंगे दूसरे को। तो पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, दस इसमें हिस्ट्री और पाँच करंट अफेयर्स। अच्छे से इसका रिवीजन करते रहिए हर दिन। धन्यवाद।